यह दिल्ली का सुप्रसिध राम लीला मैदान है यहां बच्पन से मैं आ रही हूँ हर साल दसहरे के दिन यहां इसी मैदान में रावन के पुतले का दहन होता है मैं छोटी थी तो अपनी दादी जी इंद्रा जी के साथ आती थी उनके पैरों के पास समीन पर बैठ के देखती थी उन्होंने हमारे देश की ये प्राचीन हजारों वर्ष प्राचीन गाथा जो रामायन है भगवान राम जी की जीवन गाथा मुझे सुनाई आज जो सत्ता में हैं वैं अपने आपको राम भक्त कहलाते हैं इसी लिए यहां बैठे हुए मेरे मन में ये बात आई कि उनको इस संदर्ब में कुछ कहना चाहिए मुझे लगता है कि वैं कर्म कांड में उलज गए हैं मुझे लगता है कि वैं दिखावे में लिप्त हो चुके हैं इसी लिए मैं आज यहां खड़े होकर उन्हें याद दिलाना चाहती हूँ कि वो हजारों वर्ष पुरानी गाथा क्या थी और उसका संदेश क्या था भगवान राम जब सत्य के लिए लड़े उनके पास सत्ता नहीं थी भगवान राम जब सत्य के लिए लड़े उनके पास संसाधन नहीं थे उनके पास तो रत भी नहीं था रत रावन के पास था संसाधन रावण के पास थे सेना रावण के पास थी सोना रावण के पास थी वो तो सोने की लंका में रहता था भगवान राम के पास सत्य था, आशा थी, आस्था थी, प्रेम था, परोपकार था, विने था, धीरज था, साहस था, और भगवान राम के पास सत्य था मैं सत्य में बैठे हुए, सरकार के जितने भी सदस्य हैं, अपने प्रधान मंत्री इस नरेंद्र मोदी जी को याद दिलाना चाहती हूं भगवान के जीवन गाथा का क्या संदेश था, सत्य सदेव नहीं रहती, सत्य सत्य आती है, जाती है, अहंकार चूर चूर होता है एक दिन यही संदेश था भगवान राम का, उनके जीवन का झाल